तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम फिर से आप सबको एक सेटिंग के लिए वीडियो बना रहे हैं ताकि इस सेटिंग से आप लोग अपने काम को आगे बढ़ा सकें और अपने काम में आपको समस्या ना हो, क्योंकि मशीनें लेने के लिए हर कोई करते हैं, कहते हैं, लेकिन ये चीज़ कोई नहीं बताते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इसका वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। दोस्तों, मशीनें के लिए हर कोई बता देते हैं, मशीन हर कोई ले आते हैं, लेकिन कोई भी मशीन वाला इस छोटी सी जानकारी को नहीं देते हैं, क्योंकि उन वो इस चीज को नहीं ध्यान देते वो सब, और इस चीज के लिए लोग बहुत परेशान होते हैं। जब मशीन उनके पास जाता है तो बहुत लोगों का मैकेनिक गया तो उनको बताएगा तो करेंगे, कुछ लोगों को नहीं बताया वो बाद में परेशान होते रहते हैं। तो आज हम इसी चीज के बारे में बात करें कि आखिर वो कौन सा ऐसा चीज है जिसके लिए लोग परेशान होते हैं। तो हम आपको दिखाते हैं कि क्या है। देखिए, इस तरह का जो प्लेटें होती है, ये जो प्लेट होता है तो इस पे मशीन तो सब ले आते हैं। अब मशीन के साथ में एक प्लेट मिलता है जो कि सबको पता है, बाकी का प्लेटें, बाकी जितनी भी डाई होंगी सबका प्लेट आपको अलग से बनवाना होता है। लेकिन लोग कोई पूछते भी नहीं है मशीन वाले से, और ना मशीन वाले बताते हैं। हालांकि हम जिसको भी देते हैं हम तो बता देते हैं, लेकिन बहुत लोग इस चीज के लिए परेशान होते हैं। और कल परसों मेरे पास एक भाई आए थे, उन्होंने इस परेशानी को मेरे पास जाहिर किया, तो हम इस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं। उन्होंने दो परेशानी को मेरे से बताए, उन दोनों पे हम वीडियो बना रहे हैं आज, और दोनों का हम आपको वीडियो बना के देंगे। तो एक तो ये हुआ, उनका कहना था कि प्लेट जो मशीन आया तो मशीन के साथ में एक प्लेट लग के आता है, और उसके बाद और जो प्लेट काटना होता है उसके बारे में कोई हमें बताया नहीं, और हम बहुत परेशान हुए, उल्टा सीधा साइज कट गया। तो हम आपको ये चीज बता देना चाहते हैं कि कैसे आपको प्लेट को काटना है और क्या प्लेट का साइज होगा, जिससे कि आप घर बैठे अपने प्लेट को काट सकते हैं बिना किसी से पूछे। तो बताते हैं कि कैसे क्या करना। और एक बात, उसमें मैं एक और बेनिफिट आपको बताएंगे, लेकिन वीडियो को एंड तक बने रहें। हम वीडियो को लास्ट तक में वो बताएंगे कि उसमें क्या बेनिफिट है। प्लेट में भी बहुत तरीके होते हैं काटने का और कटवाने का। तो एक तो ये आप देख लिए, दूसरा हम और आपको दिखाते हैं कि हम लोग जैसे करते हैं। प्लेट का साइज जो डाई का होता है, नॉर्मली अभी 16 इंच का बेलन सब मशीने में लग रहा है, 1.5 फीट का लंबाई हुआ और 1 फीट का चौड़ाई हुआ, यानी कि 18 इंच प्लेट लंबा होगा और 12 इंच प्लेट चौड़ा होगा। जैसे कि अभी हम आपको दिखाते हैं एक प्लेट, ये देखिए, इसकी लंबाई चौड़ाई जो है, ये जो है अपना, ये है अठारह इंच और ये जो है, ये है बारह इंच। तो इस तरह का प्लेट आपको कटवा लेना है और कटवाने के बाद इसको आपको डाई में लगाना है। तो एक पीछे डाई के पास, बेलन के पास से साइज आपको नाप लेना है कि कितना तक में बेलन मेरा आ रहा है। उस हिसाब से एक सुराग यहाँ पे करवाना है, एक सुराग यहाँ पे करवाना है और वो मशीनों में ऐसे डाल के, डालने के बाद इस तरह से आप कोई सा भी जिस साइज का आपको प्लेट काटना होगा उसका आपको प्लेट लेना है। हम दिखाते हैं वो भी। जैसे देखिए इस तरह का प्लेट ले लिए और ये आपको साइज हुआ आठ सात इंच प्लेट। तो इसको हमें बीच में ऐसा रखना होता है, ठीक है। तो बेलन से पहले हम जब डाई लगाएंगे मशीन में तो डाई को बेलन से डाई तक की दूरी नाप लेना है, कितना दूरी आता है, दो इंच है, तीन इंच है। बेलन से लेकर के डाई तक ऐसे बीचों बीच, वहां से अगर तीन इंच है तो यहाँ से इंची टेप से तीन इंच नाप लिए, मार्क कर लिए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इसको रख लिए और रख करके इसको मार्का से ऐसे गोलाई से ऐसे कर लेना है, निशान लगा लेना है। उसके बाद इसी बीच में आपको कटिंग कर लेना है। तो इसी तरह से आपको जितना भी साइज होगा प्लेट का, जैसे वो आपको आठ इंच का हो जाए, सात इंच का हो जाए, छह इंच का हो जाए, पांच इंच का हो जाए, साढ़े चार का हो जाए, तेरह इंच का हो जाए, बारह इंच का हो जाए, सबका उसी तरह से सेम पीछे से बेलन को नाप लेना है और नाप करके यहाँ से ऐसे, उसके बाद प्रोडक्ट जो भी आपका आइटम रख करके ऐसे गोलाई से साइड से काट लेना है। ये जो हम आपका साइज बता रहे हैं ये प्लेट आधा है, पूरा प्लेट नहीं बता रहे मशीन का, हम आधा बता रहे हैं क्योंकि आधा में आपको बेनिफिट दो होगा। एक तो बेनिफिट की पैसा इसका जो डबल लगेगा आधा हो जाएगा। एक प्लेट में आप दो प्लेट बना सकते हैं क्योंकि जो लोग देते हैं वो आपको अठारह बाई अठारह का बता देंगे प्लेट लेने के लिए, लेकिन वो चीज नहीं करना, आपको आधा आधा प्लेट लगाना है। तो आप ये जो अठारह अठारह बाई आप बारह की जगह दस भी ले सकते हैं, ग्यारह भी ले सकते हैं, बारह भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि आधा प्लेट होगा तो उससे फायदा क्या होगा, जैसे ही पेपर यहाँ से आपका आएगा तो पेपर जब आएगा तो डाई में कटेगा, कटने के बाद सीधा हवा से उड़ के बाहर आ जाएगा। और जब प्लेट पूरा रहेगा तो प्लेट तो आ जाएगा बाहर, लेकिन जो उसकी कटिंग आती है वो साइड में फंस जाता है वो। तो जैसे ही अंदर फंसेगा तो पेपर वापस मुड़ जाएगा, डाई में कट जाएगा। तो वो पूरा प्लेट लगाने से आपका नुकसान होगा। और अगर आप आधा लगाते जैसे हम ये बता रहे हैं तो आपको उसमें ज्यादा बेनिफिट होगा। तो ये हो गया प्लेट का साइज कि कैसे आपको प्लेट बनाना है और कैसे आपको डाई में सेट करना है, ये हम आपको समझा दिए। अगर यदि इसमें भी कोई आपको कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, हम उस पर डिटेल से एक अलग से वीडियो बना देंगे। तो ये प्रॉब्लम हो गया आपको प्लेट को लेकर के। उम्मीद है कि आपको इसका साइज निकालने आ गया होगा कि प्लेट का कैसे साइज निकाला जाए और कैसे हमें इसकी सेटिंग कटिंग किया जाए ताकि आपको प्लेटें खराब ना हो, पैसा कम लगे। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह के वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।